इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ friends, अगर आपको अपने micromax mobile फ़ोन में एक सेटिंग देखने को मिल रहा है show layout बाउंड्स का, तो इस सेटिंग को on karke use kaise kiya jata है, इसका क्या काम होता है, ये चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो ये सेटिंग तक आप जाएंगे कैसे, जब आप अपने micromax mobile फ़ोन के सेटिंग में जाएंगे, फिर नीचे आएंगे, नीचे आने पर आपको यहाँ सिस्टम का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। फिर नीचे आएंगे तो एडवांस्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इसमें आपको यहाँ डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। लेकिन मान लीजिए अगर आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तब देखिए सिस्टम से आपको बाहर आना है, फिर नीचे आकर अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है। अबाउट फ़ोन में आपको सबसे नीचे आना है, फिर आपको यहाँ बिल्ड नंबर का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको लगातार सात बार क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आपको अपने फ़ोन का लॉक मांगा जा सकता है, तो लॉक डाल देना है। उसके बाद आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। फिर आपको अबाउट फ़ोन से बैक आना है और आपको यह सिस्टम पर क्लिक करना है। फिर जब आप यह एडवांस सेट पर क्लिक करेंगे तो इस बार आपको डेवलपर ऑप्शन का ऑप्शन जरूर मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। अब इसमें देखिए आपको दोस्तों जो है नीचे आते जाना है। जब आप दोस्तों नीचे आते जाएंगे यहाँ पर तो आपको ये वाला सेटिंग देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो उसके बाद दोस्तों जब आप इसमें नीचे आते जाएंगे तो ये सेटिंग मिल जाएगा show layout बाउंड्स का। अब देखिए अगर आप यहाँ पर क्लिक करके इस सेटिंग को on करते हैं तो आपके सभी सेटिंग के चारों तरफ दोस्तों एक बाउंड्स बन जाएगा, मतलब दोस्तों चारों तरफ से एक लकीर बन जाएगा सभी सेटिंग में। अगर आप किसी दोस्तों ऐप पर भी आएंगे तो आपके सभी ऐप में भी यहाँ पर चारों तरफ से लकीर बन जाएगा। नोटिफिकेशन पैनल नीचे खींचेंगे तो इसमें भी यहाँ पर लकीर बन जाएगा। तो जब आप इस सेटिंग को यूज करेंगे तो ये होगा। और अगर आपको बंद कर देना है तो यहाँ पर बंद कर देंगे तो फिर जो है वो लकीर आपको दिखाई नहीं देगा। इस तरीके से आप जो है show layout बाउंड setting को आप यूज कर सकते हैं अपने micromax के मोबाइल में। वीडियो पसंद आया है लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।